तो इसके लास्ट वाले वीडियो में हमने आपको ग्रिफिथ के प्रयोग के बारे में बताया था, जहां पर ग्रिफिथ का उद्देश्य यही था कि अनुवांशिक पदार्थ का पता लगाना कि अनुवांशिक पदार्थ dna है कि protein है। तो ग्रिफिथ के प्रयोग के बाद अगले साइंटिस्ट आते हैं जो लोग तीन लोग मिलकर एक साथ काम करते हैं, MacLeod, Avery व McCarty, तथा इस तीनों के नाम से ही इस प्रयोग को भी जाना जाता है। कहते हैं कि MacLeod, Avery व McCarty का प्रयोग बताइए, तो यह प्रयोग यही है। यह तीनों लोगों ने मिलकर यह पता लगाने का प्रयास किया कि अनुवांशिक पदार्थ क्या है। इसी यही उद्देश्य इनका था। तो इन्होंने ग्रिफिथ के प्रयोग से ही प्रेरणा ली और उन्हीं के प्रयोग को आधार बनाकर अपना प्रयोग किया। जिस प्रकार ग्रिफिथ ने भी डिप्लोकोकस निमोनिया लिया था, उसी प्रकार इन्होंने भी डिप्लोकोकस निमोनी नामक जीवाणु का ही चुनाव किया। लिखा है यहाँ पर, इन्होंने डिप्लोकोकस निमोनी अथवा न्यूमोकोकस जीवाणु के एस स्ट्रेन वाले जीवाणु का चुनाव किया अपने प्रयोग के लिए। सबसे पहले क्या किया कि एस स्ट्रेन वाले जीवाणु से कार्बोहाइड्रेट, protein और dna को अलग-अलग कर लिया। मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि जो एस स्ट्रेन वाला जीवाणु है उसकी जो भित्ति होती है वो कार्बोहाइड्रेट से मिलकर बनी होती है और जो अनुवांशिक पदार्थ होता है उसमें कहीं ना कहीं dna या protein होता ही है। तो इन तीनों साइंटिस्ट ने जो एस स्ट्रेन वाला जीवाणु था उससे ये तीनों चीजें अलग-अलग कर ली तथा इन तीनों चीजों को अलग-अलग कंटेनर में रखा। देखिए मैंने यहाँ पर कंटेनर बना रखे हैं, container one, container two and container three. Container one में एस स्ट्रेन के protein को रखा तथा कंटेनर टू में एस स्ट्रेन के कार्बोहाइड्रेट को रखा। ठीक इसी प्रकार थर्ड कंटेनर में इसी एस स्ट्रेन वाले का dna रखा तथा प्रत्येक कंटेनर में आर स्ट्रेन वाला डिप्लोकोकस निमोनी रखा, क्योंकि आर स्ट्रेन वाला डिप्लोकोकस निमोनी रोग उत्पन्न नहीं कर पाता है। लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया है। तो एस स्ट्रेन से तीनों चीजें निकालकर अलग-अलग कंटेनर में रखा तथा हर कंटेनर में क्या डाला, आर स्ट्रेन वाला जीवित जीवाणु डाला। यह जीवाणु आर स्ट्रेन वाला कैसा है, जीवित है। कुछ समय बाद यह देखा गया कि कंटेनर थर्ड में, जिसमें से एस स्ट्रेन का dna था, तो कंटेनर थर्ड में कुछ आर स्ट्रेन वाले जीवाणु एस स्ट्रेन में बदल गए, यह देखने को मिला। लेकिन कंटेनर टू और कंटेनर फर्स्ट में कोई भी एस स्ट्रेन वाला जीवाणु देखने को नहीं मिला। तो इससे यह सिद्ध होता है कि कहीं ना कहीं अनुवांशिक पदार्थ dna है, ना कि protein है। तथा MacLeod, Avery और McCarty ने यह सिद्ध भी कर दिया कि अनुवांशिक पदार्थ ही dna होता है, ना कि कार्बोहाइड्रेट या फिर protein होता है। सबसे ज़्यादा शंका क्या थी कि, कि अनुवांशिक पदार्थ protein है कि dna, तो इससे यह सिद्ध हो गया कि अनुवांशिक पदार्थ dna होता है। तो ये देखिए, यही चीज़ मैंने नीचे लिख रखी है। कंटेनर थ्री में कुछ आर स्ट्रेन वाले जीवाणु एस स्ट्रेन में परिवर्तित हो गए तथा फर्स्ट और सेकंड कंटेनर में कोई भी एस स्ट्रेन जीवाणु नहीं देखने को मिलता है। यानी कि इस कंटेनर में और इस कंटेनर में कोई भी हमको एस स्ट्रेन वाला जीवाणु देखने को नहीं मिलता है, लेकिन कंटेनर थ्री में कुछ आर स्ट्रेन वाले जीवाणु में उत्परिवर्तन के फलस्वरूप एस स्ट्रेन वाले जीवाणु देखने को मिलते हैं। देखिए एक लाइन और मैंने लिख रखी है कि तथा कंटेनर थ्री के कुछ सैंपल को चूहों में इंजेक्ट कराने पर उसमें निमोनिया रोग उत्पन्न हुआ और वह मर गया। तो वो तो होना ही था, क्योंकि जिसमें एस स्ट्रेन का dna था उसने आर स्ट्रेन के कुछ जीवाणुओं को रूपांतरित कर दिया और कुछ एस स्ट्रेन वाले डिप्लोकोकस निमोनी बन गए होंगे, जिसने उस चूहे के अंदर निमोनिया रोग उत्पन्न किया होगा और चूहा मर गया होगा। तो आपसे पूछता है कि पहला सफल परीक्षण किसके द्वारा किया गया था जिसने यह सिद्ध किया कि अनुवांशिक पदार्थ dna होता है? तो पहला सफल परीक्षण MacLeod, Avery व McCarty के द्वारा किया गया था। एक क्वेश्चन और पूछता है कि पूर्ण रूप से अनुवांशिक पदार्थ dna ही होता है, इसको किसने सिद्ध किया था? तो इसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि हार्से और चेस का प्रयोग क्या होता है।